हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पे आज के दिन का पहला वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के ऊपर एक यहाँ पे खतरा रहने वाला है, तो वो कौन सा है, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चाहो तो इस वीडियो को कंप्लीटली स्टडी कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक ऐसे स्टॉक के बारे में, मतलब, अ, उसका अगर हम लोग सेक्टर को चेक करेंगे, यहाँ पे स्टडी करेंगे, तो जितने भी बड़े-बड़े नाम हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, टॉप फाइव नाम अगर हम लोग देखेंगे इस सेक्टर से रिलेटेड, तो इस टॉप फाइव में ये कंपनी हम लोग को ज़रूर देखने को मिल रही है। इस कंपनी की खासियत की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि टॉप फाइव जो कंपनी की बात हो रही है उसमें से नंबर one two three four five जितने भी कंपनीज है दोस्तों, उसमें से चार कंपनीज ऐसे हैं जिनका परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं चल रहा है रिटर्न्स के हिसाब से, बट ये एक ऐसी कंपनी है जो कि रिटर्न्स भी बहुत अच्छा कमा कर यहाँ पे दे रही है। सो डेफिनेटली फंडामेंटल स्ट्रांग भी है, कंसिस्टेंट भी है। एंड आने वाले नंबर्स अगर इस कंपनी ने अच्छे दिखा दिए दोस्तों, तो मैं आपको डेफिनेटली कहना चाहूँगा बहुत बड़ा धमाका इस स्टॉक में आप लोगों को होते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि कंसिस्टेंटली इस कंपनी ने बहुत अच्छा दिखाया है परफॉर्मेंस, जहाँ पे बाकी कॉम्पिटिटर स्ट्रगल कर रहे हैं। सो डेफिनेटली इस कंपनी को आप लोग जरूर रडार के ऊपर रख सकते हो। एंड अगर हम लोग बात करें तो 2008 में भी ये कंपनी की, मतलब जो मंदी की बात हम लोग करते हैं, तो वहाँ पे ये कंपनी लगभग सत्तर परसेंट से ज़्यादा CRASH हुआ था। यस, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आप लोगों को मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन करके दिखाना चाहूँगा। ये देखिए आपके ही सामने यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ चार्ट पैटर्न को, तो आप लोगों को सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ने को मिल जाएगी। तो आप देख सकते हैं मैंने तो सेवेंटी ही बोल दिया, ये तो आप सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा, इनफैक्ट अगर आप एग्जैक्टली कैलकुलेट करोगे तो मोर देन एट्टी परसेंट आप लोगों को Stock CRASH होते हुए देखने को मिला था। कब? दो हज़ार आठ में। और ये क्यों मैं ज़्यादा करके यहाँ पे ये इस पॉइंट को हाईलाइट यहाँ पे कर रहा हूँ, क्योंकि दो हज़ार आठ में तो सारे स्टॉक्स गिरे थे, बट पर्टिकुलरली एक सेक्टर में हम लोग को बहुत ज़्यादा तबाही देखने को मिली थी, एंड वो था बैंकिंग सेक्टर। आप लोगों को याद होगा लेमन ब्रदर एक बैंक यहाँ पे डूब गया, जिसके चलते पूरे दुनिया में हम लोग को आर्थिक मंदी यहाँ पे छाती हुई देखने को मिली। एंड ऐसे माहौल में आईसीआईसीआई बैंक दोस्तों, यस यहाँ पे मैं आईसीआईसीआई बैंक की बात कर रहा हूँ, seventy five percent, in fact eighty percent भी आप बोल सकते हो प्रॉपरली कैलकुलेट करोगे, इतना भयंकर CRASH हुआ था। पर क्या यहाँ पे कंपनी खत्म हो गई? आप टाइमिंग देख लेना दोस्तों, जनवरी टू नवंबर, मतलब दो हज़ार आठ की ही बात हो रही है, पूरा एक साल, मतलब आप बोल सकते हैं पूरा का पूरा कंपनी अस्सी परसेंट नीचे। बट क्या बैंक खत्म हो गया? तो बिल्कुल भी नहीं। आज आप देख सकते हैं बैंक हम लोग को बिल्कुल टॉप लेवल पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। हालांकि ऑब्वियसली बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स देखने को यहाँ पे पड़े, प्लस अगर हम लोग बात करें चंदा कोचर से रिलेटेड भी कुछ फ्रॉड्स भी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली थी, बट अल्टीमेटली अगर हम लोग बात करें तो टॉप लेवल पे ये बैंक देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इस पॉइंट को हम लोगों ने बिल्कुल भी भूलना यहाँ पे नहीं होता। एंड अगर फिलहाल की अगर हम लोग सिचुएशन की बात करें, जैसे मैंने कहा था कि इनके जितने भी कॉम्पिटिटर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि H D F C bank, Kotak Mahindra bank, Axis bank, right, ये बड़े-बड़े नाम देखने को मिल जाते हैं। सो इनका परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे यूजुअली एक फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। बट ऐसे ही माहौल की अगर मैं बात करूँ तो आईसीआईसीआई बैंक का अगर आप एक साल का डेटा चेक कर लेते हो तो आप देख सकते हो बहुत ही शानदार रिटर्न्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं as compare to their competitor. So definitely ICICI bank दोस्तों आने वाले जो इनके क्वार्टर वन के जो नंबर्स रहेंगे दोस्तों बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि अगर ये क्वार्टर वन के नंबर में अच्छा करते हैं जो कि होने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि अभी तक जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है इन्होंने बहुत अच्छे नंबर्स दिखाए हैं, तो इनसे उम्मीद बहुत अच्छी जताई जा रही है। मतलब बोलते हैं ना, एक ऐसा पिच रहता है क्रिकेट का जहाँ पे बड़े-बड़े प्लेयर्स नहीं खेल पाते, बट आईसीआईसीआई बैंक ऐसा है जिन्होंने इस पिच के ऊपर बार-बार अच्छी पारी यहाँ पे खेली है। सो ऐसे पिच के ऊपर हम लोग कह सकते हैं एचडीएफसी बैंक के नंबर्स तो हम लोगों ने देख लिए हैं, वहाँ पे तो हम लोगों को अभी भी वैसा परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला है जैसे हम लोग उम्मीद कर रहे हैं। सो इस पिच पे शायद से आईसीआईसीआई बैंक अच्छा स्कोर यहाँ पे जरूर कर सकता है, एक उम्मीद यहाँ पे जगती हुई देखने को मिली है। आप देख सकते हैं एक साल के रिटर्न की बात करें ज़्यादा तो नहीं है, पंद्रह परसेंट ही है, बट अगर हम लोग बात करें as compare to their competitors बहुत अच्छा परफॉर्मेंस उन्होंने दिखाया है। प्लस अगर हम लोग बात करें कंपनी ऐसे वैसी कंपनी नहीं, सवा पाँच लाख करोड़ का मार्केट कैप है, ये भी आप लोग यहाँ पे जरूर नोट करके यहाँ पे देख सकते हो। पी मल्टीपल्स भी बात करें तो रीजनेबल हम लोग को देखने को मिल रहा है। एंड कंपनी की अगर हम लोग परफॉर्मेंस की बात करें, ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे एचडीएफसी बैंक के नीचे अभी हम लोग को आईसीआईसीआई बैंक फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड इसके पहले अगर हम लोग कंपनीज के यहाँ पे बात करें परफॉर्मेंस की तो आठ आठ हज़ार करोड़, नौ नौ हज़ार करोड़, दस दस हज़ार करोड़ को यहाँ पे कंपनी ने क्रॉस करके अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे कमाया। एंड टैक्स देने के बाद नेट प्रॉफिट भी आप देख सकते हो छः साढ़े छः लगभग साढ़े सात से ज़्यादा हम लोग को नेट प्रॉफिट भी देखने को मिल रहा है। एंड ईपीएस भी कंपनी का इंप्रूव होते हुए देखने को मिला है। प्लस अगर हम लोग बात करें कंपनी का जो एनपीए रहता है, ग्रॉस एनपीए की बात करें तो लगातार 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 हम लोग को कंट्रोल में रहते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड जैसे मैंने कहा कि कंपैरिजन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, कंपैरिजन मतलब किससे होती है, यूजुअली बड़े बैंक्स के हिसाब से। सो एचडीएफसी बैंक में हम लोगों ने देखा है कि थोड़ा सा एनपीए में बढ़ोतरी देखने को मिली है, प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिली है। हाँ, प्रोविजनिंग की बात करें तो वो एक अच्छा डेटा देखने को मिला है। बट आईसीआईसीआई बैंक की बात करें, इनका अभी तक का एनपीपी तीनों का तीनों डेटा बहुत कमाल का रहा है, प्रॉफिट भी अच्छा है, प्रोविजन भी अच्छा रहा है एंड एनपीए भी अच्छा रहा है। बट ये मैं कब तक बात कर रहा हूँ, क्वार्टर फोर तक। अभी क्यू वन में अगर आईसीआईसीआई बैंक ये जलवा दिखा देता है, अच्छा परफॉर्मेंस दिखा देता है, तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को भी यहाँ पे मिल सकता है। बाकी जितने भी बैंक्स थे, कोटक की भी बात करें, एक्सिस की बात करें, खराब नंबर नहीं है, बट एक फ्लैट परफॉर्मेंस ही देखने को मिल रहा है। उसमें केवल ये एक ही स्टॉक ऐसा है जो कि बहुत ही आउट मतलब अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, आउट परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे रिटर्न्स की भी बात करें तो एक एक साल के रिटर्न्स आप चेक कर सकते हैं। एचडीएफसी बैंक माइनस में यहाँ पे चल रहा है, वहीं पे आईसीआईसीआई बैंक पंद्रह सोलह सत्रह परसेंट के आसपास रिटर्न दे रहा है। एंड पाँच साल की बात करें जहाँ पे एचडीएफसी बैंक फिफ्टी परसेंट के रिटर्न दे रहा है, आईसीआईसीआई बैंक तीन गुना 153% हम लोग को, मतलब as compare to the HDFC bank तीन गुना ज़्यादा रिटर्न देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इसीलिए हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, अगर आप इसका चार्ट पैटर्न भी देखोगे, ये देखिए आईसीआईसीआई बैंक का लाल चार्ट पैटर्न हम लोग को ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है एंड एचडीएफसी थोड़ा सा फ्लैटिश टाइप परफॉर्मेंस देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर हम लोग इनके मार्केट कैप की भी बात करें तो फिलहाल ये साढ़े सात लाख करोड़ एंड ये सवा पाँच लाख करोड़। सो एक गैप हम लोग को भी कम कम होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, तो इस पॉइंट को भी ज़रूर आप लोगों ने नोट करके यहाँ पे रखना चाहिए। सो इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, आईसीआईसीआई बैंक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अभी तक परफॉर्मेंस बहुत ही कमाल का रहा है कंपनी का। पीएनएल भी अगर आप देखोगे यहाँ पे, राइट, टोटल जो आखिरी पीएनएल रहता है नेट प्रॉफिट का, वो भी बहुत ही शानदार हम लोग को देखने को मिला है। लास्ट टाइम तो पच्चीस हज़ार करोड़ तक ये डेटा हम लोग को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। एंड अगर हम लोग टैक्स देने के पहले के प्रॉफिट की बात करें तो आप देख सकते हैं साढ़े अठारह, छब्बीस, थर्टी फोर, सो बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। सो यस, ये हम लोग बात ज़रूर कह सकते हैं कि आईसीआईसीआई बैंक के ऊपर अभी एक बहुत ही अच्छा खासा प्रेशर देखने को मिलने वाला है। कौन सा प्रेशर? कि यस, उम्मीद बहुत यह है कि यहाँ पे जिस पिच के ऊपर बड़े-बड़े प्लेयर्स यहाँ पे नहीं खेल पा रहे, शायद से आईसीआईसीआई बैंक खेल जाए। एंड ये उम्मीद मैं भी रखकर यहाँ पे फिलहाल तो चल रहा हूँ। एक साल के डेटा की बात करें तो आप देख सकते हैं किस तरीके की वॉलेटिलिटी भी हम लोग को देखने को मिल रही है, क्योंकि इनके सेक्टर में डिस्टर्बेंस जरूर देखने को मिल रहा है, जो कि एक साइक्लिक नेचर का यहाँ पे रहता है। तो इससे कोई डरने की बात नहीं है। एंड इसका अर्थ ये नहीं कि बाकी के बैंक्स यहाँ पे खराब हो गए करके, बट ये हम लोग जरूर कह सकते हैं कि आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पे आने वाले समय में अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा सकता है। तो जरूर आप इसको नोट करके यहाँ पे चल सकते हो। एंड 2008 की मंदी में भी इतनी बड़ी क्रैश के बावजूद भी ये बैंक आज भी यहाँ पे टिका हुआ है। प्लस अगर हम लोग कोविड की भी बात करें, आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर भी बहुत ज़बरदस्त क्रैश हुआ था, फिर भी जो अच्छा बिजनेस रहता है दोस्तों वो बाउंस बैक करता है। ये मैं बार-बार आप लोगों को बता चुका हूँ। गिरावट तो होगी ही होगी, कितने सारे स्टॉक्स आज भी यहाँ पे गिरे हुए, इसका अर्थ ये नहीं कि वो खत्म हो गए करके, वो कम बैक करेंगे तो पूरी दुनिया को पता चलेगा एंड वापस as usual retail investor top level पे उनको खरीदने के लिए आ जाएंगे। सो दोस्तों जाते जाते यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर के ऊपर आ जाते हैं share holding pattern. So share holding pattern को अगर आप देखोगे यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर्स 43% से ज़्यादा है। डीआईएस की बात करें तो 44, मतलब ऑलमोस्ट सेम है इनका, 43, 43, 44, 44 एंड गवर्नमेंट ज़्यादा कुछ है नहीं एंड पब्लिक के पास केवल 11 से 10%। सो प्रमोटर अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे मिसिंग है, जीरो प्रमोटर होल्डिंग है। सो आप सभी लोगों को पता है इनको प्रोफेशनल मैनेज कंपनी यहाँ पे बोला जाता है। क्या जीरो प्रमोटर रहना कोई गलत बात है यहाँ पे? दोस्तों अगर आपको इससे रिलेटेड एक वीडियो चाहिए, मैं प्रॉपरली एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि जीरो प्रमोटर वाली जो कंपनियाँ रहती है यहाँ पे, मतलब कितने कंपनीज है टोटल जीरो प्रमोटर वाली, उनके सभी के नाम मैं आप लोगों को बता दूंगा। प्लस उसी के साथ साथ कैसे आप लोगों ने सर्च करना होता है जीरो प्रमोटर वाली कंपनियां, इसके फ़ायदे क्या रहते हैं जीरो प्रमोटर अगर रहते हैं, एंड यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि अगर इनके नुकसान भी क्या रहते हैं। अगर इसके ऊपर अगर आपको एक डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में येस करके बोल सकते हो। मैं ट्राई करूंगा इसके ऊपर एक Stock Market Classes के ऊपर ही एक प्रॉपर वीडियो अपलोड यहाँ पे कर दूंगा, सारी चीज़ें कैसे चेक करने का है, क्या इसके फ़ायदे हैं, नुकसान है, सारी चीज़ें, तो आप जस्ट कमेंट सेक्शन में येस करके यहाँ पे बोल सकते हो। पर मैं इतना तो कह सकता हूँ दोस्तों, प्रमोटर जीरो है, इसका अर्थ ये नहीं कि कोई गड़बड़े करके, अगर गड़बड़ रहता तो आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे कोई भी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर आप लोगों को देखने को ही यहाँ पे नहीं मिलता। तो ये बात हम लोग को पता है यहाँ पे होनी चाहिए।
एंड अगर हम लोग यहाँ पे आखिरी फॉर्मेलिटी की बात करें तो आप देख सकते हैं ICICI bank and Kotak Mahindra bank का कंपैरिजन एक साल के नॉर्मल रिटर्न्स की अगर हम लोग बात करें तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे पाँच परसेंट के रिटर्न है, वहीं पे आईसीआईसीआई बैंक के लगभग सोलह से सत्रह परसेंट के रिटर्न है। पाँच साल की बात करें तो यहाँ पे कोटक के भी अच्छे एट्टी परसेंट के आसपास, यहाँ पे वन फिफ्टी थ्री परसेंट के आसपास आईसीआईसीआई बैंक रिटर्न यहाँ पे दे रहा है। एंड इसी चीज़ को अगर हम लोग एक्सिस बैंक के साथ कंपेयर अगर करते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक साल का अगर आप डेटा यहाँ पे चेक कर लेते हैं तो हम देख सकते हैं यहाँ पे ग्यारह परसेंट की गिरावट है, सत्रह परसेंट के रिटर्न है आईसीआईसीआई बैंक में। एंड पाँच साल के डेटा की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें केवल अट्ठाईस परसेंट के रिटर्न है एक्सिस बैंक में, वहीं पे आईसीआईसीआई बैंक में वन फिफ्टी थ्री परसेंट के रिटर्न्स। सो ये सारे इन्हीं के कॉम्पिटिटर है एक्सिस, कोटक, एचडीएफसी, बट आप चेक कर सकते हो आईसीआईसीआई बैंक का परफॉर्मेंस अच्छा नजर यहाँ पे आ रहा है। सो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है ये मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।